जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। दोस्तों, अगर आप ट्विटर खोलें, फेसबुक खोलें या न्यूज़ चैनल खोलें या न्यूज़पेपर खोलें, हमेशा एक ही न्यूज़ अभी ट्रेंड में है, वो है क्या दोस्तों? सी ए ए यानी कि Citizenship Amendment Act, नागरिकता संशोधन अधिनियम। आइए ज़रा समझते हैं इस वीडियो में कि नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी कि सी ए है क्या, और उतना ही समझेंगे जितना हमारे काम की चीज़ होगी। एक बेसिक सा इसकी, अ, बेस देखेंगे, मामला क्या है, क्यों इतना चर्चा में है, क्या बातें हो रही हैं, क्या लाया गया है, क्या नया है, क्या पुराना है, क्या संशोधन है, बवाल किस बात पे है, ये सारी चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे। और आप इससे कितना समर्थन करते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है इसके बारे में आप हमें कमेंट में बता सकते हैं। तो देखिए, अगर हम बात करें सी ए ए की, तो गृह केंद्र, गृह मंत्रालय के द्वारा लाया गया नागरिकता संशोधन अधिनियम दो हज़ार उन्नीस, 2019 में ये पारित हो गया था। अधिसूचना जारी कर दी है। जारी सूचना ये हो गई कि अब भाई देश में सी ए लागू हो चुका है। इसके साथ ही सी ए कानून देश भर में लागू हो गया। ये कब लागू हुआ दोस्तों? 11 मार्च को। 11 तारीख बड़ा ही खास होता है ना हमारे लिए। 11 अगस्त को ही फैसला आया था supreme court B Ed versus B T C का। 11 मार्च को ये भी लागू हो गया। चलिए, सी ए को नागरिकता संशोधन कानून कहा जाता है। अब इसमें है क्या, इसमें बेसिक चीज़ें देखिए क्या है। पहली बात तो एक चीज़ आपको समझना पड़ेगा कि जो लोग ये कह रहे हैं कि किसी की नागरिकता छीनने वाली है, तो सी ए से तो नहीं छीनने वाली है, तो कंफर्म है। हाँ, सी ए के बाद अगर एन आर सी आता है तो कुछ हो सकता है, मगर सी ए जो है वो किसी को नागरिकता देने वाला कानून है, नागरिकता लेने वाला कानून नहीं है। लेकिन इसमें एक जो मूल समस्या है जिस पे विवाद हो रहा है उस पर भी चर्चा करेंगे, मगर इसका, इसकी फ़ायदा समझ चाहिए। आइए ज़रा समझते हैं कुछ बातों को कि देश के हर नागरिक को पता होना चाहिए सी ए कानून से जुड़ी कुछ खास बातें हैं, इसको आप भी जानिए, हम भी जानते हैं। देखिए है क्या सी ए का पूरा नाम दोस्तों, अ, नागरिकता संशोधन अधिनियम है, Citizenship Amendment Act. नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 का एक ऐसा कानून है जिसके तहत दिसंबर 2014 से पहले, यानी कि 31 दिसंबर 2014 से पहले जो भी भारत के तीन पड़ोसी देश, कौन-कौन से दोस्तों? पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान, भारत के इन तीन पड़ोसी देशों से भारत में आने वाले छह धार्मिक अल्पसंख्यकों, इन तीन पड़ोसी देशों में जो भी अल्पसंख्यक रहते हैं, जो ये छह अल्पसंख्यक अगर इकतीस मार्च दो, इकतीस दिसंबर 2014 से पहले भारत में आके रह रहे हैं तो उन्हें भारत नागरिकता देगी। किन किन को नागरिकता देगी? अगर कोई हिंदू या कोई सिख, कोई बौद्ध, कोई जैन, कोई पारसी और कोई ईसाई, इन छह समुदायों के लोग अगर 2014 31 दिसंबर से पहले भारत में आ गए हैं, चाहे वो वीज़ा लेके आए हों और वीज़ा ख़त्म हो गया और वापस नहीं गए हों, या बग़ैर वीज़ा के आ गए हों, ठीक है, वहाँ पे माना यह जा रहा है कि अगर उन्हें प्रताड़ना मिली है वहाँ पे धर्म के आधार पे, क्योंकि वो वहाँ पे अल्पसंख्यक है, तो वहाँ से वो भारत अगर आ गए हैं, इतने पुराने हो गए हैं, 2014 इकतीस दिसंबर 2014 के पहले आ गए हैं और अभी तक रह रहे हैं, तो भारत सरकार उनको नागरिकता देगी, इंडियन सिटीजनशिप देगी। अब वो भारत के नागरिक हो जाएंगे, जैसे हम हैं जैसे आप हैं, ठीक है। तो एक केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा लोकसभा चुनाव से पहले, चूंकि लोकसभा चुनाव आने वाला है, नए प्रधानमंत्री का चुनाव होने वाला है, 31 मार्च 2024 को नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 की अधिसूचना जारी कर दी है। सीए नियमों का उल्लेख गैर मुस्लिम, जो प्रॉब्लम है ना दोस्तों वो यहीं पे है, गैर मुस्लिम प्रवासियों जैसे जिसमें हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई को भारतीय नागरिकता प्रदान करना। यहाँ पे जो भी इन तीन पड़ोसी देशों से आया है, अगर वो मुस्लिम है तो उसे सिटीजनशिप नहीं मिलेगी। सिटीजनशिप किसको मिलेगी? गैर मुस्लिम जैसे हिंदू, सिख, जैन, बुद्ध, पारसी, इन लोगों को मिलेगी। अभी इस पर चर्चा करेंगे, पक्ष का क्या तर्क है और विपक्ष का क्या तर्क है, ठीक है। सीए के नियम से पहले से ही तैयार कर लिया गया था और इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया पूरी तरह ऑनलाइन रखी गई है। अब जिन लोगों को जो वहाँ से 2014 से पहले आ चुके हैं, अगर उनको सिटीजनशिप चाहिए तो वो पोर्टल पे जाके अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे, जो भी उनसे रिक्वायरमेंट मानेगी जाएगी, कब आए हैं, किस देश से आए हैं, अगर उससे रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट्स है तो वहाँ पे देंगे। आवेदन के लिए आवेदकों को किसी अतिरिक्त दस्तावेज की आवश्यकता नहीं होगी। आवेदन प्रक्रिया में पूरी तरह ऑनलाइन रहेगी। आवेदकों को बताना होगा कि वो भारत कब आए थे, ठीक है, तो भारत कब आए थे। नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 से भारतीय नागरिकों को कोई सरोकार नहीं है। अब इससे उन लोगों को कोई लेना जो भारत के पास ऑलरेडी सिटीजनशिप है, उनसे कोई, वो लोग जिनके पास इंडियन सिटीजनशिप नहीं है और वो इन तीन पड़ोसी देशों से आए हैं और इन छह समुदाय से बिलोंग करते हैं, उनके लिए ये कानून है। संविधान के तहत भारतीय नागरिकता का अधिकार है। सीए कानून भारतीय नागरिकता को नहीं छीन सकता। अगर आपके पास सिटीजनशिप है तो आप उसको छीन नहीं सकता, यहाँ पे साफ तौर पे बात कही गई है। गृह मंत्री अमित शाह ने छः नौ दिसंबर को इसे लोकसभा में पेश किया था। नागरिकता संशोधन अधिनियम सीए संसद में 11 दिसंबर 2019 को पारित किया गया। सीए के पक्ष में जब ये संसद में पारित किया तो इसके पक्ष में मतलब 125 वोट पड़े थे। पक्ष में कहा था कि ठीक है सीए लागू होना चाहिए, जबकि विपक्ष में 105 वोट पड़े थे। एक चीज़ और ध्यान देखिएगा, 125 और एक यानी कि 105 वोट विपक्ष में भी पड़े थे, इस बात को भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। सर्व सर्वमत से नहीं, 105 वोट इसके विपक्ष में भी पड़े थे, यानी कि उस समय माननीय सांसद सदस्यों ने 105 लोग ऐसे थे जिन्होंने इनका विरोध किया था, इसके खिलाफ गए थे। 12 दिसंबर 2019 को इससे राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई थी और 11 मार्च 2024 को इसको लागू कर दिया गया, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और समझिए, जो एक चीज़ यहाँ पे लिखा गया था कि किस किन किन लोगों को यहाँ पे शामिल किया जाएगा, तो एक शब्द यहाँ पे आता था दोस्तों कि गैर मुस्लिम। अब देखिए जो सरकार है, भाजपा की अभी सरकार है, उनका ये मानना है कि हम केवल इन तीन देशों के अल्पसंख्यकों को नागरिकता देंगे। अब इनका ये तर्क है कि जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं वो वहाँ से क्यों आएंगे, उन्हें कौन से धर्म के आधार पर प्रताड़ित किया जाएगा। तो इसके विरोध में जो लोग तर्क देते हैं, जैसे पाकिस्तान में एक समुदाय है, मुस्लिम ही है, जिसे हम अहमदिया कहते हैं। अहमदिया को पाकिस्तानी मुसलमान नहीं मानते क्योंकि उनका थॉट उनका कुछ अलग होगा, तो वहाँ पे उनकी प्रताड़ना होती है। इसी के तरह एक ही अफगानिस्तान में भी एक समुदाय है, शायद हज़रा या ऐसा कुछ समुदाय है, जिनको अफगानिस्तानी रिफ्यूजी की तरह रखते हैं उन्हें भी। तो जो जो मुस्लिम पक्ष में मानना है कि अगर आप सिटीजनशिप दे रहे हैं तो आप इनको भी दीजिए। इसके अलावा जो स्पेशली दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल जी, उनका ये मानना है कि आपको ज़रूरत क्या है उनको सिटीजनशिप देने की। उन्होंने साफ तौर पे खोल के कहा है कि पहले ऐसा करिए, आप अपने यहाँ के लोगों को रोज़गार दीजिए, अपने यहाँ लोगों को जॉब दीजिए, इन लोगों को कहाँ बसाएंगे, और ये लोग एक नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज हो सकते हैं, भारतीय सुरक्षा में एक बड़ा आ, में एक समस्या खड़ा कर सकते हैं। अगर आप किन्हीं पाकिस्तानी को भारत का सिटीजनशिप देते हैं तो भारत की सुरक्षा में कोई समस्या उत्पन्न ये लोग कर सकते हैं। तो ये है तर्क दोस्तों कि आप इन्हें सिटीजनशिप नहीं दे सकते। एक पक्ष ये मानता है कि आप धर्म के आधार पर किसी को सिटीजनशिप नहीं दे सकते, धर्म के आधार पर आप कानून नहीं बना सकते। दूसरा इसके विपक्ष में कहा जाता है कि नेशनल सिक्योरिटी इशू हो सकता है, और तीसरा ये कहता है कि ज़रूरत क्या है इनको सिटीजनशिप देने की। जबकि इसके सपोर्ट करने वाले लोग कहते हैं चूँकि ये लोग इन तीन पड़ोसी देशों में अल्प अल्पसंख्यक है, इनकी संख्या कम है, तो धार्मिक मान्यता के आधार पर इनकी प्रताड़ना होती है, इसीलिए इनके धार्मिक सुरक्षा के लिए हमें भारत में सिटीजनशिप देना चाहिए, क्योंकि इनके पूर्वज भारतीय हैं और ये भारत से गए हैं, तो इनको वापस भारत में सिटीजनशिप देना चाहिए। दूसरा इनके सपोर्ट में तर्क ये कहा जाता है कि ये लोग जो बिलीव रखते हैं उसकी सबसे सुरक्षा भारत में की जा सकती है, और चूँकि भारत में ये इतने लंबे समय से रह रहे हैं तो इन्हें भारत में सिटीजनशिप देना चाहिए। तो दोस्तों ये था पक्ष, ये था विपक्ष, ये था इसके समर्थन और ये था इसके विरोध के तर्क। अब दोस्तों आपकी अपनी राय हो सकती है, आपकी अपनी थॉट हो सकती है, लेकिन वास्तविकता यही है कि इसको लागू कर दिया गया है। हाँ, अलग-अलग राज्यों ने इसका विरोध भी किया कि वो अपने राज्य में इसको लागू नहीं करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे ममता बनर्जी बंगाल की, तमिलनाडु की सरकार, इस तरह की कुछ सरकारों ने इसको इंडिविजुअली मना भी किया कि वो अपने राज्य में लागू नहीं करेंगे, लेकिन अगर केंद्र राज्य लागू कर देता है तो फिर उसमें वो लोग कुछ नहीं कर सकते। चलिए इस वीडियो को हम यही समाप्त करेंगे। सीधी सी बात यह है दोस्तों, CitizenshipAct CAA Kya Hai, भारतीय नागरिकता संशोधन यानी कि Citizenship Amendment Act है, जो कि ऐसे लोग जो छह समुदाय से बिलोंग करते हैं और इन तीन देशों से, पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से बिलोंग करते हैं, गैर मुस्लिम, मुस्लिम के अलावा ये छह समुदाय में वो बिलोंग करते हैं, तो उन्हें अगर वो भारत में 31 दिसंबर 2014 से पहले से या उस समय से रह रहे हैं तो वो अब इंडिया के सिटीजनशिप हो सकते हैं, इंडिया के नागरिक बन सकते हैं। तो बस इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। किसी की नागरिकता नहीं जाने वाली इसमें। हाँ, इसके बाद शायद एनआरसी आएगा, उस एनआरसी में जिसके पास नागरिकता नहीं रहेगी उन्हें भेजा जाएगा, लेकिन अभी सरकार पे इसमें कोई बात नहीं है।
हालांकि अमित शाह जी ने इसको कहा जरूर था कि एनआरसी होकर रहेगा। तो बस इस वीडियो में फिलहाल इतना है दोस्तों। अब आपका तर्क क्या है, आपका थॉट क्या है? देखिए इंडिविजुअल सबकी सोच हो सकती है, हमें उसको रिस्पेक्ट करना, हमें उसको भी सुनना चाहिए। तो आपका थॉट क्या है? सीए का आप सपोर्ट करते हैं, विरोध करते हैं, या फिर बस चल रहा है हमें उससे क्या मतलब, इस थॉट पे आप बिलोंग करते हैं? आपको क्या लगता है कि क्या धर्म के आधार पर किसी को सिटीजनशिप देना और किसी को सिटीजनशिप न देना ये किस हद तक सही है? और आपको क्या लगता है कि उनके यहाँ आने से कोई नेशनल सिक्योरिटी इश्यूज हो सकता है या नहीं हो सकता है? आप अपनी राय और प्रतिक्रियाएं फ्री हैं कमेंट में बताने के लिए। मुझे खुशी होगी अगर आप इस पर कुछ टिप्पणी करेंगे तो। दोस्तों इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों, मिलेगा अगले वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।